Hello everyone, आपका one second welcome है टेक office पे और इस वीडियो में आपके लिए लेका हुए काफी इंट्रेस्टिंग वॉल्म पैनल का कुस्टमाइजेशन जो की हर एक Android डिवास के लिए क्लिए काम करेगा, जिए आपके पास Realme है, Oppo है, Vivo है, OnePlus है, Xiaomi है, Poco है, कोई साथ ही है, आपको टेंसल ल पिक्सल का experience room यूज कर रहा हूँ और इसके ऊपर में, MIY का volume slider भी यहाँ पर यूज कर पा रहा हूँ, इस वीडियो में आपको complete detail देने वाला हूँ कि आप official volume slider को किस तरीके से चेंज कर सकते हो, किसी भी smartphone के तर यूज कर सकते हो, और साथ साथ आप इसे MIY 11, MIY 12 या MIY 9 के यूज कर सकते हो, तो आप देख से तो यहाँ पर भी यह colorful हो गया, तो वीडियो को full and watch करते रहें, जहाँ पर मैं आपको complete detail देने वाला हूँ इस slider के बारे में, कि आप इस तरीकी से activate कर सकते हो, अपने किसी भी smartphone के अंदर आपको टेंसल लेने की दिवत नहीं है, तो वस व volume slider के customization के बारे में, बात कर रहे हैं, तो सबसे पर आपको इसका feature से दिखा देता हूँ, उसका और मैं आपको दिखाऊं कि इसे activate कैसे करना है, तब इस फिलार मेरे पास popo app 1 है, जिसमे मैंने pixel experience flash किया है, और इसका review मैं आपको पहले लेक प्रवाइट कर दिया है, तो आप आपको less light volume panel को है, जो change करने का option मिल जाता है, जो कि आप change कर सकते हो, इसका जो height होना चाहिए, और खिस जगह पे सो होना चाहिए, वो भी आप यहाँ पर control कर सकते हो, तो यह आपको जहां पर अच्छा लगता है, वहाँ पर टाल सकते हो, उसका इसके height कितनी होने चाहिए, जितना small आपको पसंद आता है, उतना आप कर सकते हो, जितना चाहो आप long है, जो इसे कर सकते हो, यह भी motivation मिल जाता है, इसकी फिर यह कितने दे तक 100 होगा, वो भी आपको यहाँ पर set कर सकते हो, वह पर इतना ही नहीं, अगर आप नीचे की रहा आते हैं, तो यहाँ आपको आप यहाँ पर चेंज कर पाओगे, आपको बावर सेटिंगे में जाने की जो नहीं होगी, तो बहुत अच्छा motivation यहाँ पर मिल जाता है, और यहाँ पर चाहो तो gradient color भी है, जो दे सकते हो, आप देखने को मिल रहा है, तो आप उसे colors भी है, जो decide कर सकते हो, कौन सा color है, जो पर चेंज करोगे तो और extra advanced features मिल जाएंगे, बट don't worry, पर चेंज करने की जुरूरत नहीं है, क्यों बहुत अच्छा option पहले है, आपको enable मिल जाते है, आप चाहते हो कि expand हो जाए, बस हम volume पर tap करें तो, तो यह भी आप option देखने को मिलता है, बस slider पर tap करना है, और auto expand होके सा बस यह आप यह लगा रहेगा, आपको पसीजर से और slide करना है, आप देखने को भी दिखाई नहीं दे रहा है, बस slide करना है और आपको volume पैनल सामें आ जाएगा, और आप control कर पाऊगे, तो without hardware को touch किये हुए, आप फेज़ो आपने volume case, जितने भी option है, उसको control कर पाऊगे, यह भी काफी अच्छा plus point मिल जाता है, उनके लिए जिनका hardware फ्रावट खराब है, और यह कितने दे तक फो होगा, इसका trigger या फिल लेंथ, जेस्टर का वो भी आप मेंटेन कर सकते हो, जो कि काफी अच्छा option है जो आपको देखने को मिल जाता है, आप देखने को स्मॉल हो और यह काफी जो लाट हो गया, इस टाइप से कर्स्माइशन आप कर सकते हो, वही पर बैक्ट्रा आते हैं, सेटिंग के और यहाँ आपको मिल जाता है, जो कि इस तरीके से काम करता है, कुछ यहाँ पर वाले वर्जन हैं, कुछ आपको नॉर्माल एडिशन भी देखने को म जाता है, आई पर बभते हम, तो यहाँ पर आपको यह वाले वी आपको अपसन के मिल जाते हैं, जो कि इस तरीके से हैं, इस ट्रिके सब्सक्राइब अब हम जाते हैं, घ्यांस सा बबना पने बमोर्जिंस साथ केुते हो, अगर आप यहाँ पे और रखना-चार्वार्ण को मिल जाता है जो स्लाइट करने पार कुछ इस तरीके से सो होगा तो यह वन अप तर बेस्ट वॉल्युम स्लाइटर कंट्रोलर बन जाता है जो कि आपने फोन के अंदर अपलाई करके काफी कमाल के इंट्रेसिंग दो चेंज ला सकते हो अब बार याति कि इसे इंस्टॉल कै कैसे करना है तो मैं आपको दुस्वेशे फोन को पर अक्टिवेट करके दिखाता हूं अगर आप अब अब इस तक वीडियो वाच करें इसका मनला आपको वीडियो के आंतर काफी जड़ा इंट्रेस्ट आरहरे वीडियो आपको लिए आपको इन्परमेटिव है तो इससी करना है जो कि अल्ट्रा वॉल्यूम कॉस्ट्रम स्लाइडर कंट्रोलर है यह आप सर्च करके इसे टार्वर्ड कर लो उसका उपन करना है इस अस्टार्ट पर टैप करना है यहां पर दो प्रविशन आपको एक्सेस करने होंगे जो के डियंडी है और उसका बाद इस्विल्ट करते हैं और कुछी सिर्का पॉप-प मैसेज आता है और हम अप्लिकेशन को परमिशन नहीं दे पाते हैं तो डॉन्ट वरी आप है जो इसली डे पाऊगे बस अगर सेम प्रोलम आता है तो सेटिंग्स में इन करना है एडिशनल पर आपको जाना है और जो किपवल आपने उ अप्लिकेशन को दे दिया है और यह जो एक्टिवेट हो चुका है अब सिंपली आपको जो भी स्कीन चाहिए वह आपको सेलेक्ट कर लेना है और उसे टैप करना है आप देखते हो यह चेंज हो गया अगर मैं MIY को पर जो चेंज करना चाहूंगा तो मैं यहां पर यह पर अप्लाइ हो जाएगा और किसी भी डिवाइस को पर है जो प्रोपर तरीके से जो काम करता है यह मुझे काफी ज़्यादा बहत्रीन लगा और आप वोट करके मुझे जरूर बताना कि यह जो वॉल्म स्लाइडर आपको दिखा यह आपको कैसा लगा और इसी तरह के और झाल